तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग जो अफसाना पढ़ने जा रहे हैं ना, ये है बहुत ही ज़्यादा मुख्तसर, बहुत ही ज़्यादा नहीं बोलेंगे, ये अफसाना है मुख्तसर, यानी कि शॉर्ट टाइप स्टोरी है, लेकिन इससे जो हमें सीख मिलेगी ना वो बहुत ही ज़्यादा मायने रखती है हम सभी इंसान की ज़िंदगी में, ठीक है ना। जो इस अफसाने के ज़रिए लोगों को बात बताने की कोशिश की गई है, लोगों को जो समझाने की कोशिश की गई है, वो वाकई में काबिल तारीफ़ है। मतलब हर इंसान की ज़िंदगी में ऐसे देखने को, इस तरह की चीज़ें देखने को मिलती है। चलिए स्टार्टिंग से मैं आप लोग को कहानी बताऊंगी, लेकिन चैप्टर का अफसाना यानी कि कहानी का नाम क्या है वो है, याद रखिएगा, Bhule bisre geet. यानी 12th class के उर्दू का चैप्टर नंबर जो 9 है उसका नाम क्या है, Bhule bisre geet. यही है अफसाना और इसके ज़रिए आप लोग बहुत सारी चीज़ें सीखेंगे। Bhule bisre geet का मतलब क्या होता है आप सबसे पहले यही समझिए। Bhule bisre geet यानी कि वैसे गीत, वैसे पुराने पुराने फिल्मों के गाने या फिर वैसे पुराने पुराने गीत और गाने जो लोग सुनना अभी पसंद ही नहीं करते हैं, बिल्कुल उस तरह के पुराने पुराने गानों को वो लोग भूल चुके हैं अभी के लोग। तो उसी तरह के गाने को कहते हैं हम लोग Bhule bisre geet, मतलब भूले हुए गीत जिसको अभी लोग बिल्कुल भी सुनना पसंद नहीं करते, भूल चुके हैं लोग, उस तरह के गीत को क्या कहते हैं, Bhule bisre geet. और इसी अफसाने के ज़रिए बताने की कोशिश की गई है लोगों को कि जिस तरह पुरानी पुरानी फिल्मों के गाने, पुराने पुराने गीतों को लोग भूल जाते हैं, सुनना पसंद नहीं करते हैं, नई नई गीत, नए नए गाने को सुनना पसंद करते हैं, बिल्कुल उसी तरह इंसान की ज़िंदगी में होता है। इंसान किसी चीज़ के लायक है, किसी चीज़ के काबिल है तो लोग उसकी बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट करेंगे। वो किसी ओहदे पर है, किसी बड़े पोस्ट पर है तो बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट मिलेगी, क्योंकि लोगों को उससे काम निकल-, निकलवाना है ना, इसीलिए बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट देते हैं, अच्छी तरह से बातें करते हैं, सलाम वगैरह होता है, आदाब वगैरह होता है। लेकिन जैसे ही इंसान की उम्र हो जाती है, वो मतलब कोई काम कर ले, करने के लायक नहीं होता है, वो पोस्ट पर, किसी बड़े बड़े पोस्ट पर नहीं रहता है, तब उसकी इज़्ज़त जो है ना थोड़ी सी कम हो जाती है। और बहुत साल इस तरह हो जाते हैं तो उसको तो लोग भूल ही जाते हैं कि वो किसी चीज़ के लायक था, मतलब अब उससे कुछ नहीं हो पा रहा है, किसी चीज़ के लायक, बुढ़ापा आ गया है या फिर बोलिए तो मतलब किसी चीज़ के काबिल नहीं है, वो कोई काम नहीं कर रहा है, किसी पोस्ट पर नहीं है, तो लोग उसको साफ़ ही डायरेक्ट ही भूल जाते हैं कि ये कौन है, नहीं जानते हम। मतलब लोग काम निकलवाने के लिए बस दूसरों से मीठी मीठी प्यारी प्यारी बात करते हैं और जैसा ही काम बना धीरे से निकल लिए, मतलब अपना काम बनता भाड़ में जाए जनता, ठीक है ना। आप किसी चीज़ के काबिल हैं तो आपसे काम लिया जाएगा, लोग आप, आपसे आपकी रिस्पेक्ट करेंगे, आपका सम्मान करेंगे, आपसे अच्छी तरीके से बातें करेंगे। लेकिन जैसे ही आपसे काम निकला, आप किसी चीज़ के काबिल नहीं हैं, आपसे लोग बात ही नहीं करेंगे, यहाँ तक कि सलाम आदाब भी नहीं होगा आपसे। ये सच्चाई है, ये फैक्ट है ज़िंदगी की, ठीक है ना। तो इसी तरह का कहानी आप लोगों को पढ़ना है आज के इस वीडियो में, पूरा सुनना है। अफसाना है कहानी, याद रखिएगा। Bhule bisre geet नाम का जो चैप्टर है ये अफसाना यानी कि मुख्तसर अफसाना है, शॉर्ट टाइप स्टोरी है। राइटर है मुसन्निफ़, याद रखिएगा शफ़ी जावेद। चैप्टर और राइटर का नाम साथ में याद रखना ज़रूरी होता है क्योंकि क्वेश्चन पूछ देता है आप लोगों के एग्जाम में, तो दोनों एक साथ याद रखिएगा। Bhule bisre geet नाम के इस अफसाने के अफसाना निगार कौन है? शफ़ी जावेद। शफ़ी जावेद के बारे में मैं आप लोग को आगे बता दूंगी, पहले चैप्टर कंप्लीट कर लेते हैं, अफसाने को समझ लेते हैं, उसके बाद मैं आप लोगों को शफ़ी जावेद के बारे में जितना भी डिटेल्स आप लोग के उर्दू के बुक में दिया गया है उन सभी डिटेल्स को मैं आप लोग को बता दूँगी, ठीक है। तो चलिए स्टार्टिंग से मैं आप लोग को कहानी बताती हूँ। ये कहानी है सैयद अज़ीज़ अहमद की, जो कि इस अफसाने के मरकज़ी किरदार है, यानी कि मेन कैरेक्टर है जिन पर ये कहानी लिखी गई है। मतलब Bhule bisre geet नाम के अफसाने के जो मेन कैरेक्टर है, हीरो आप बोल सकते हैं, वो है सैयद अज़ीज़ अहमद, ठीक है। तो सैयद अज़ीज़ अहमद जो है ना, वो डायरेक्टर जनरल के पोस्ट पर रहते हैं। लोगों का बहुत ज़्यादा मतलब इन सैयद अज़ीज़ अहमद जब डायरेक्टर के पोस्ट पर रहते हैं तो लोग इन्हें बहुत ही ज़्यादा रिस्पेक्ट देते हैं, एकदम अच्छे तरीके से बात करेंगे, सलाम, कहीं पर भी ये चले जाते थे लोग सलाम आदाब, सलाम अलैकुम अज़ीज़ अहमद साहब, तो आइए बैठिए बैठिए बैठिए। मतलब डायरेक्टर जनरल के पोस्ट पर थे तो इनको बहुत ही ज़्यादा रिस्पेक्ट मिलता था। लेकिन जैसे ही ये डायरेक्टर के पोस्ट पर से रिटायर हो गए, मतलब डायरेक्टर के पोस्ट से रिटायर हो गए ना, इनकी इज़्ज़त थोड़ी सी कम हो गई, क्योंकि पहले डायरेक्टर जनरल के पोस्ट पर थे तो लोगों को इनसे काम था, लोग इनसे काम निकलवा सकते थे। लेकिन अब डायरेक्टर जनरल के पोस्ट से ये रिटायर हो चुके थे तो अब लोगों का इनसे कोई काम कहाँ बच गया था, तो इसीलिए थोड़ी इज़्ज़त इनकी कम हो गई, ठीक है। अब ये दूसरा दूसरा काम नहीं ढूंढे, मतलब सोच रहे थे कि डायरेक्टर जनरल के पोस्ट पर से मैं रिटायर हुआ हूँ तो फिर मेरे लिए दूसरा काम तो छोटा ही होगा ना, बहुत ही छोटा होगा, मतलब इससे बड़ा काम मुझ मतलब मिल ही नहीं सकता है। अगर मिले तो डायरेक्टर जनरल, मतलब इससे बड़े बड़े पोस्ट पर मिले तो ठीक है, लेकिन छोटा मोटा काम मैं नहीं कर सकता क्योंकि डायरेक्ट डायरेक्टर जनरल के पोस्ट पर से मैं रिटायर हुआ हूँ। तो इस तरह बहुत दिन गुजर गया और देखते ही देखते दस साल भी हो गया, और इन दस सालों में सैयद अज़ीज़ अहमद को लोग तो पूरी तरीके से भूल गए, ये भी भूल गए कि सैयद अज़ीज़ अहमद कभी डायरेक्टर हुआ करते थे। सोचिए, अब ये कहीं पर भी जाते थे ना तो इनको कोई पहचानता भी नहीं था, कोई सलाम आदाब भी नहीं करता था। एक दस साल पहले की बात थी, दस साल पहले का समय था कि लोग इनसे सलाम आदाब, आइए बैठिए साहब, बैठिए बैठिए। लेकिन अब देखिए दस साल के बाद कितनी इनकी ज़िंदगी बदल गई है, लोग इनसे सलाम आदाब भी नहीं करते, इनको लोग पूरी तरीके से भूल ही चुके हैं कि ये कभी डायरेक्टर हुआ करते थे। इसका एक और भी वजह है, सैयद अज़ीज़ अहमद जो अपना फोर व्हीलर था इनका, आप बोल सकते हैं चार चक्के वाली गाड़ी, वो बेचकर और बेच दिए थे मोटरसाइकिल वगैरह रोजी रोटी चलाने के लिए। वैसे डायरेक्टर जनरल के पोस्ट से रिटायर हुए थे तो जो इनको मिला था पैसा वो तो रोजी रोटी चलाने में ही निकल गया, और उसके बाद से फिर तंगी ही चल रही थी इनके घर में, तो ये अपना जो चार चक्के वाली गाड़ी थी वो भी बेच दिए, ठीक है। अब इनको दूसरा काम पसंद ही नहीं आ रहा था क्योंकि डायरेक्टर जनरल के पोस्ट से उतरे थे तो फिर सोच रहे थे छोटा मोटा काम मैं क्यों, मतलब मेरी इज़्ज़त की वाट लग जाएगी, सब लोग बोलेंगे कि डायरेक्टर जनरल होकर ये काम कर रहा है, ठीक है, तो इसीलिए ये नहीं करते थे। चार चक्के वाली गाड़ी भी बेच दिए रोजी रोटी घर का चलाने के लिए। यहाँ तक कि जो घर के आगे जो नंबर प्लेट लगवाया, नेम प्लेट, नंबर प्लेट बोल रही हूँ, घर के सामने जो नेम प्लेट लगवाया जाता है वहाँ पर ये डायरेक्टर सैयद अज़ीज़ अहमद लिखने के बजाय सिर्फ अज़ीज़ अहमद लिखवाए थे। तो इसलिए और लोग भूल गए, क्योंकि कोई भी आता था घर पर तो सिर्फ अज़ीज़ अहमद पढ़ता था, तो नॉर्मल सभी लोग बोलता था कि ये कोई मतलब इंसान, नॉर्मल इंसान हम लोग की तरह है अज़ीज़ अहमद। लेकिन अगर डायरेक्टर सैयद अज़ीज़ अहमद लिखवाते ना तो शायद सभी लोगों को पता रहता कि हाँ ये डायरेक्टर कभी हुआ करते थे। तो ये भी एक तरह से लोगों को भूल जाने का ये भी एक कारण था, इनकी खुद की कमी आप बोल सकते हैं। ये फोर व्हीलर जो था इनका ये भी बेच दिए, यहाँ तक कि अपने घर के आगे जो नेम प्लेट लगता है वहाँ पर डायरेक्टर सैयद अज़ीज़ अहमद लिखवाने के बजाय ये सिर्फ अज़ीज़ अहमद लिखवाए थे। तो ये सारी बात थी। और यही कभी कभी सैयद अज़ीज़ अहमद शांति में खुली हवा में बैठते तो अपने पुराने ज़माने को याद करते, दस साल पहले की बात को याद करते कि देखो जब मैं काबिल था, अपने डायरेक्टर के पोस्ट पर था, तो लोग हमें कितना ज़्यादा रिस्पेक्ट करते थे, हर एक एक पल याद कर रहे थे, लोगों के साथ ये किस तरह मुलाकात करते थे, लोग इनसे किस तरह बातें करते थे। आदमी जब शांति से मतलब शांत जगह पर बैठता है ना, जहाँ पर कोई नहीं रहता है, तो चीज़ें बहुत सारे मतलब अच्छे अच्छे जो पल होते हैं, खुशी के पल, वो याद करता है। उसी तरह ये भी कभी बैठते शांति जगह पर तो ढेर सारी यादें जो है ना ताज़ा हो जाती थी इनकी, बहुत सारी चीज़ों को ये याद करते थे। खैर सैयद अज़ीज़ अहमद आए अपने कमरे में, मतलब कमरे में गए तो देख रहे हैं कि उनका नवासा जो है ना लो ऑन इंटरनेट। देखिए सैयद अज़ीज़ अहमद जब डायरेक्टर के पोस्ट से रिटायर हुए थे तो लोगों लोग तो भूल ही गए थे इनको, लोग तो इनका मतलब रिस्पेक्ट नहीं करते थे, सलाम अदाब वगैरह भी लोग नहीं करते थे इनसे, लेकिन घर का भी वही हाल था। इनके जो परिवार हैं, मतलब परिवार में जितने भी सदस्य हैं, इनकी बीवी, इनके बच्चे, इनका नवासा वगैरह, नाती पोता ये होता है ना वगैरह, तो इस जितने भी इनके परिवार वाले थे, ये खुद इनके परिवार वाले ही इनका रिस्पेक्ट नहीं करते थे। सोचिए बाहर के लोग तो बाहर के लोग हैं, वो गैर लोग हैं, लेकिन अपना परिवार जब अपना साथ देता है ना तो एक तरह से मजबूती फील होती है। लेकिन बाहर के लोगों के साथ साथ सैयद अज़ीज़ अहमद के अपने लोग, अपने परिवार के लोग भी इनका रिस्पेक्ट नहीं करते थे। तो देखिए सैयद अज़ीज़ अहमद जब गए कमरे में तो देख रहे हैं कि उनका जो नवासा है ना, नवासा, नवासा कहते हैं शायद बेटे के बेटे को, मतलब मैं पूरी तरह से कंफर्म नहीं हूँ हंड्रेड परसेंट, बेटे के बेटे को ही कहते हैं, नहीं तो बेटी के बेटे को कहते हैं, हो सकता है। तो सैयद अज़ीज़ अहमद का जो बेटा था, उनका बेटा समझिए कि नवासा, ठीक है, तो उनका जो नवासा था वो टीवी पर लो ऑन इंटरनेट नाम का प्रोग्राम देख रहा था। जिस तरह छोटा भीम होता है, डोरेमोन होता है, आप लोग जानते हैं ना, बिल्कुल उसी तरह लो ऑन इंटरनेट नाम का प्रोग्राम जो है ना नवासा उनका देख रहा था। सैयद अज़ीज़ अहमद जाकर बैठ गए उसी के बगल में, अपने नवासे के बगल में बैठ गए। नवासा तो इनका लो ऑन इंटरनेट देख रहा था।
सैयद अजीज़ अहमद सोचे कि ज़रा इसका प्रोग्राम ख़त्म हो जाए, यानी कि लो ऑन इंटरनेट नाम का जो प्रोग्राम चल रहा था वो ख़त्म हो जाने के बाद मैं रिमोट लेकर अपना न्यूज़ देखूँगा, इसको देख लेने दो। और इनका नवासा भी उसी तरह का बदतमीज़ टाइप का था। जब आ गए, देखना चाहिए कि जब मतलब सैयद अजीज़ अहमद आ गए तो रिमोट उनको दे देना चाहिए था, लीजिए आप ही देखिए, हम बाद में देख लेंगे। लेकिन ऐसा नहीं था, वो बैठ कर एकदम आराम से देख रहा था और सैयद अजीज़ अहमद आकर अपने नवासे के बगल में बैठ गए और इंतज़ार कर रहे थे कि कब इसका प्रोग्राम ख़त्म हो कि मैं रिमोट लेकर न्यूज़ लगा कर देखूँ। तो नवासा इनका लो ऑन इंटरनेट देखते ही जा रहा था और प्रोग्राम ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रहा था। देख रहा था, इनका नवासा देख रहा था, प्रोग्राम चल रहा था, चल रहा था और ये इंतज़ार कर रहे थे। इंतज़ार करते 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 बैठे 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 सैयद अजीज़ अहमद जो है ना, उनकी आंख लग गई, नींद लग गई। थोड़ा देर मतलब थोड़ा देर के बाद जैसे ही इनको नींद लगी तो ठीक आप बोल सकते हैं दस पंद्रह मिनट के बाद, दस पंद्रह मिनट इनकी नींद लग गई। तो दस पंद्रह मिनट के बाद जब इनकी आँख खुली ना, तो क्या देखते हैं कि जिस टीवी पर ये लो ऑन इंटरनेट नाम का प्रोग्राम चल रहा था ना, उस पर एकदम आग लगी हुई है। मतलब जो प्रोग्राम चल रहा है, एक दूसरा चैनल लगा दिया होगा जिस पर दिखा रहा है टीवी पर कि एकदम आग लगी हुई है, शोले जो है ना एकदम ऊपर ऊपर तक जा रहे हैं आग के शोले, ठीक है। ये देखकर अचानक सैयद अजीज़ अहमद डर गए, घबरा गए कि अरे ये टीवी पर क्या चलने लगा, अचानक तेज़ मतलब आग लगी हुई है, शोले भड़क रहे हैं एकदम। तो घबरा कर सैयद अजीज़ अहमद अपने नवासे से पूछे, ये क्या है भाई? तो उनका नवासा जो है ना ऐसे गुस्सा होकर ऐसे ताक नहीं दिया जाता है, ताक कर और रिमोट रख कर उठ कर हाँ, और चला गया। लो भाई, यही है रिस्पेक्ट, यही है इज़्ज़त। अजीज़ अहमद की इज़्ज़त ही क्या रह गई थी। अजीज़ अहमद कुछ देर तक शांत होकर सोचते रहे कि देखो बड़े तो बड़े, बाहर के लोग तो बाहर के लोग, लेकिन मेरे से जो छोटे हैं वो भी मेरा इज़्ज़त नहीं कर रहे हैं। देखो कैसे फेंक कर रिमोट चला गया ताकते हुए। अब वहाँ पर घबरा कर घबराए हुए थे सैयद अजीज़ अहमद कि क्यों टीवी पर मतलब दिखा रहा है कि आग लगा हुआ है। वो कुछ देर तक देखे टीवी पर तो उनको कुछ कत समझ में आया और उसके बाद से सैयद अजीज़ अहमद जो है ना उठकर और उस रूम से चले गए, न्यूज़ वगैरह कुछ भी नहीं देखे, उनका पूरा मूड ही ख़राब हो गया। उठकर और उस रूम में से निकल गए। जैसे ही अजीज़ अहमद कमरे से बाहर निकल गए, फिर उनका जो नवासा है ना आकर बिस्तर पर बैठकर फिर से टीवी देखने लगा एकदम मस्ती से। ये देखे अजीज़ अहमद की, देखो मेरे निकल जाने के बाद आकर बैठकर देख रहा है, मतलब मेरे से लोगों को कितना घृणा होने लगा है। बाहर कमरे से बाहर निकल कर और बाहर बैठकर यही सोच रहे थे। इनको और भी ज़्यादा इस चीज़ का एहसास होने लगा कि देखो अगर इंसान किसी चीज़ का काबिल नहीं रहता है ना तो लोग इसकी रिस्पेक्ट ही नहीं करते हैं, मतलब उसको किसी लायक ही नहीं समझते हैं। यहाँ तक कि जो अपना हमसफ़र होता है, अपनी बीवी, उनकी बीवी भी उनका साथ नहीं दे रही थी। उनकी बीवी का भी बिहेवियर जो था ना उसी तरह था।
वो अपने घर को देख रहे थे कि देखो कितना छोटा घर, मतलब पीछे घूमकर अपने घर को देखे, अपने मकान को देखे तो एहसास होने लगा कि इतना छोटा मकान में मैं रहता हूँ। पहले की बात अलग थी जब मैं डायरेक्टर हुआ करता था, पहले की बात इनको याद आने लगी। ठीक है, डायरेक्टर हुआ करता था तो मेरे पास इतने थे, ये चीज़ था, वो चीज़ था, इतना बड़ा घर था, अब मेरे पास इतना छोटा घर है। अपने कमरे को देख रहे थे, इतना ही छोटा कमरा जिसमें मैं रहता हूँ। उनके चेहरे पर उदासी छा गई, चेहरा मुरझा सा गया। फिर वो बाहर निकले हुए थे, बैठकर सोचने लगे कि ज़िंदगी क्या है, मौत क्या है, सांस का आना और चला जा चले जाना, यही ना, और क्या। और इसी बीच हिमालय से कन्याकुमारी तक आदमी दौड़ता है, हाँफता है, किस चीज़ के लिए? पैसा कमाने के लिए, इज्जत कमाने के लिए, शोहरत कमाने के लिए, ओहदा पाने के लिए, और क्या सोच रहे थे। यही बात कभी-कभी इनके साथ बहुत ही मतलब प्रभावित करने वाली घटना हो जाती ना, तो इनको पुरानी बातें याद आने लगती, फिर नई चीज़ें सोचने लगते हैं। इनको इस चीज़ का एहसास होने लगता होने लगता है कि सच में मेरा कोई रिस्पेक्ट ही नहीं है यहाँ पर, इस पृथ्वी पर कोई रिस्पेक्ट नहीं है, सिर्फ मैं अपने आप में हूँ और कोई नहीं है यहाँ पर, मतलब कोई मेरे रिस्पेक्ट करने वाला नहीं है। एक दिन हुआ ये कि सैयद अज़ीज़ अहमद अपने किसी दोस्त के शादी में गए थे, किसी के शादी में गए थे, तो शादी में गए थे तो वहाँ पर भी वो लोग जो दस साल पहले इनका बहुत ही ज़्यादा रिस्पेक्ट करते थे, सलाम आदाब, आइए बैठिए साहब, इस तरह हुआ करता था। दस साल के बाद ज़माना बदल गया था, वक्त बदल गया था। जब शादी में गए ना तो इनको कोई भी सलाम या फिर आदाब भी नहीं कर रहा था। कुछ खास लोग थे जो सलाम करके पूछे कि आजकल आप कहाँ हैं। क्या पूछे? सलाम आदाब कर लेने के बाद, भाई बताइए आजकल आप कहाँ हैं, कहाँ हैं, मतलब ये सुनकर सैयद अज़ीज़ अहमद बोले कि आपके सामने खड़ा हूँ और क्या। तो जो पूछा था व्यक्ति वो बोला कि नहीं नहीं मेरा मतलब, तो सैयद अज़ीज़ अहमद बोले कि मैं समझ गया हूँ आपका मतलब क्या है, आप यही ना पूछना चाहते हैं कि आजकल मैं कहाँ हूँ, कौन से पोस्ट पर काम कर रहा हूँ। अरे आप पोस्ट ओहदे को छोड़िए ना, कुर्सी की बात क्यों करते हैं? इंसान कुर्सी को बनाता है, कुर्सी इंसान को नहीं बनाता। उसके बाद से वो जो आदमी, जो इंसान था, पूछा था क्वेश्चन, वो चला गया। उसको अपने <laughs> मतलब उसको कुछ जवाब ही नहीं मिला, एकदम सटीक जवाब दिए थे अज़ीज़ अहमद, वो चला गया। उसके बाद से यही सोच रहे थे सैयद अज़ीज़ अहमद कि देखो इंसान इंसान से हाथ नहीं मिलाता है, शेक हैंड नहीं करता है, बल्कि इंसान तो कुर्सी से, पोस्ट से, ओहदे से शेक हैंड करता है, हाथ मिलाता है। अगर आपके पास पोस्ट है, मतलब आप किसी बड़े पोस्ट पर है, बड़े ओहदे पर है, तो लोग आपसे हाथ मिलाएंगे, शेक हैंड करेंगे, गले मिलेंगे आपसे, आपका सलाम होगा, आदाब होगा, है ना। उसके बाद से इनको उसी शादी में पुराना जर्नलिस्ट दोस्त मिल गया जिनका नाम था रवि रंजन। सैयद अज़ीज़ अहमद का पुराना जर्नलिस्ट दोस्त रवि रंजन मिल गया। इनसे ढेर सारी बात की, दिल की बातें वगैरह होती रही, मतलब आप बोल सकते हैं पुराना दोस्त था, बहुत दिनों के बाद मिला था, तो ढेर सारी बातें हुई। अब देखिए हुआ ये कि आपके बुक में लिखा गया है कि जब ये अज़ीज़ अहमद को रिटायर हुए कुछ दिन ही हुए थे तो इनका तबीयत ख़राब हो गया था, ये बीमार हो गए थे। तो इनकी जो बीवी है वो बोली कि देखिए आप हमेशा काम में मसरूफ़ रहते थे ना, आपको काम करने की आदत है, मतलब जॉब आप करते थे हमेशा, और अचानक आप बैठ गए हैं, कई दिनों से आप काम नहीं कर रहे हैं, रिटायर हो गए हैं आप, इसी वजह से आपकी तबीयत ख़राब हुई है और कोई वजह नहीं है। आप हमेशा काम करते रहेंगे ना तो आपकी तबीयत ख़राब नहीं होगी। समझ गए अज़ीज़ अहमद कि इनकी बीवी क्या कहना चाहती है। इनकी बीवी यही कहना चाहती है कि आप नया काम ढूंढ लीजिए। इनकी बीवी चाय बढ़ाते हुए, चाय का जो कप होता है बढ़ाते हुए, और बोली कि कोई काम क्यों नहीं ढूंढ लेते, वहाँ पर मसरूफ़ रहेंगे, काम करते रहेंगे तो आपकी तबीयत ख़राब नहीं होगी। सैयद अज़ीज़ अहमद बोले कि देखो मैं डायरेक्टर के पोस्ट पर काम कर चुका हूँ, उसके बाद से अगर मैं दूसरा कोई काम करूँगा तो वो मेरे लिए छोटा होगा, मतलब मेरी इज़्ज़त क्या, मतलब सभी लोग बोलेंगे कि डायरेक्टर के पोस्ट पर होकर ये इतना छोटा मोटा काम कर रहे हैं, मेरी इज़्ज़त की तो वाट ही लग जाएगी। नहीं, मैं दूसरा कोई काम नहीं कर सकता, अगर करूँगा तो उसी के बराबरी का काम करूँगा जो मुझे मिल नहीं सकता है। ठीक है, ये बात सुनकर उनकी जो बीवी बोली हाँ ठीक है, तो कब तक ये डायरेक्टरी का लाश अपने कंधे पर लेकर चलते रहेंगे, वैसे तो रोज़ी रोटी के लिए बस पैसे आते हैं और पैसे की भी बहुत ज़्यादा तंगी है घर में। ये बात बोल रही थी उसकी बीवी, तब तक सैयद अज़ीज़ अहमद का बेटा भी आ गया। वही बोला था कि हाँ अम्मी तो ठीक ही कह रही हैं, आपकी तबीयत ख़राब हो जा रही है, कोई नया काम ढूंढ लीजिए, जाकर काम वगैरह कीजिए। अपने बेटे की बात सुनकर ना अज़ीज़ अहमद अपने बेटे के चेहरे को दो तीन मिनट देखे और सोचे कि देखो अपना बेटा है, इस तरह का बात कर रहा है। उनकी बीवी जो है ना वो बोलती कि आपके जो दोस्त थे, आपके समय के दोस्त, वो खूब मेहनत किए और आज बड़े बड़े पोस्ट पर हैं, पैसे दौलत वगैरह कमा रहे हैं, लेकिन आप देखिए आप तो कोई काम ढूंढे ही नहीं और आप बैठे हुए हैं। ठीक है, आपके दोस्त बड़े बड़े पोस्ट पर हैं। ये बात सुनकर अज़ीज़ अहमद बोले कि हाँ वो मेहनत किए आगे बढ़ गए, लेकिन मैं डायरेक्टर जनरल के पोस्ट से होकर छोटा मोटा काम नहीं कर सकता। सर झुकाए हुए जो है ना सैयद अज़ीज़ अहमद आधी कप चाय पिए थे और आधा कप उसी तरह छोड़कर और उठकर जाने लगे। तब तक इनका बेटा जो है ना वो बोला कि इतने ईमानदार ही हैं आप, बहुत ईमानदारी से आपने डायरेक्टर जनरल के पोस्ट पर काम किया और आपकी ईमानदारी से आपको क्या मिला, क्या फ़ायदा हुआ आपकी ईमानदारी का, ईमानदार बनने का आपको क्या फ़ायदा हुआ? तो उनकी बीवी बोल रही है हंसते हुए, ज़ीरो, कुछ नहीं, कोई फ़ायदा नहीं, ज़ीरो, मजाक उड़ा, मतलब इनके अपने बेटे और बीवी भी इनका मजाक उड़ा रहे थे। जब जाने लगे सैयद अज़ीज़ अहमद तो इनका जो बेटा है वो बोला कि आपकी ईमानदारी का क्या फ़ायदा हुआ? तो इनकी बीवी बोल रही है ज़ीरो, हंसते हुए, मतलब इनका मजाक भी उड़ा है। यहाँ पर ये और भी ज़्यादा ज़लील हुए अज़ीज़ अहमद, चाय के कप कोई पर छोड़कर और बाहर निकल आए, चाय पूरा पिए भी नहीं। और उसके बाद से फिर से इनकी तबीयत ख़राब हो गई। ईसीजी कर लेने के बाद जो डॉक्टर है वो बोला कि आप कोई नशा वगैरह तो नहीं करते हैं ना? तो अज़ीज़ अहमद बोले कि नहीं, बिल्कुल नहीं।
मैं सिर्फ रात को लिखते या फिर पढ़ते समय थोड़ा सा सिगरेट पी लेता हूँ। <laughs> डॉक्टर बोला कि ये नशा नहीं है तो क्या है, रोज़ रात को आप लिखते होंगे, पढ़ते होंगे और सिगरेट पीते होंगे, तो ये नशा नहीं है तो क्या है। अच्छा आप लेकर आए हैं कि नहीं, सिगरेट का डब्बा आपके पास है कि नहीं, एकदम अच्छे से प्यार से पूछा डॉक्टर। तो सैयद अजीज़ अहमद बोले कि हाँ मेरे पास है, सिगरेट का डब्बा है। निकाल कर दे दिया डॉक्टर को। डॉक्टर आराम से लेकर और बाहर फेंक दिया। अब आज के बाद से आपको सिगरेट नहीं पीना है, रात को लिखते समय या फिर पढ़ते समय कभी भी आपको सिगरेट नहीं पीना है। सिगरेट पर प्रतिबंध लग गया अजीज़ अहमद को। अब ये सिगरेट भी नहीं पीते थे। रात को जब लिखने के लिए बैठते थे तो इनको अकेलापन महसूस होता था। हाथ देखते थे कि हाथ में इस तरह सिगरेट पीते थे और लिखा करते थे, फिर कुछ सोचते थे, लिखते थे और सिगरेट पीते थे। अब तो सिगरेट भी इनसे छीन लिया गया था, अकेला महसूस कर रहे थे। तो उस वक्त अजीज़ अहमद को अपना पुराना साथी ट्रांजिस्टर याद आया, जिस पर वो bhulebisregeet नाम का गाना सुना करते थे, प्रोग्राम सुना करते थे। याद रखिएगा, bhulebisregeet नाम का चैप्टर है और ये bhulebisregeet नाम का प्रोग्राम सुना करते थे। किस चीज़ पर? ट्रांजिस्टर पर। और ये सच में पहले रेडियो पर भी bhulebisregeet नाम का प्रोग्राम दिया करता था। ठीक है, तो सैयद अजीज़ अहमद का दो साथी था, पुराना साथी, एक तो सिगरेट और दूसरा ट्रांजिस्टर। सिगरेट पर तो प्रतिबंध लग गया था, इनको सिगरेट पीना नहीं था, तो इनको दूसरे पुराने साथी ट्रांजिस्टर की याद आई उस वक्त जब वो लिखे लिखने बैठे थे और अकेलापन महसूस कर रहे थे। उस वक्त इनको अपने पुराना साथी ट्रांजिस्टर का याद आया। ट्रांजिस्टर ढूंढने के लिए कमरे में ड्रॉल खींचकर ड्रॉल में देखते, ड्रॉल में भी नहीं मिला, जो है ना, चारों तरफ ढूंढे, अपने बक्से में ढूंढे, किताब वगैरह किताब के आसपास ढूंढे, चारों तरफ ढूंढे, नहीं मिला। ढब ढब सुनकर इनकी बीवी भी जग गई, सोई हुई थी। बोले कि क्या हुआ, क्या ढूंढ रहे हैं? अजीज़ अहमद बोले कि देखो मैं अपना ट्रांजिस्टर ढूंढ रहा हूँ, कहाँ है? तो उनकी बीवी बोली लो। फिर इनको नया चीज़ का भूत चढ़ गया। कबाड़ सबाड़ ट्रांजिस्टर वगैरह सब स्टोर रूम में होगा, जाइए वहाँ पर हो सकता है ट्रांजिस्टर। तो जब इनकी बीवी बताई कि हाँ स्टोर रूम में होगा, जितने भी कबाड़ हैं सब स्टोर रूम में ही रखा जाता है। सैयद अजीज़ अहमद अब ट्रांजिस्टर को लेने के लिए, ढूंढने के लिए अब स्टोर रूम में उतनी रात को गए थे और उसमें झोल, मच्छर, मकड़ा वगैरह था, झोल लगा हुआ था उस स्टोर रूम में, उसी में लाइट लेकर और घुसे थे और अपना ट्रांजिस्टर ढूंढ रहे थे, ढूंढ रहे थे, ढूंढ रहे थे, ढूंढ रहे थे और इनको ट्रांजिस्टर मिल भी गया। bhulebisregeet नाम का प्रोग्राम सुनने लगे, क्योंकि उस वक्त दे रहा था bhulebisregeet नाम का प्रोग्राम। सुबह साढ़े सात बजे ख़त्म होता था ये प्रोग्राम bhulebisregeet नाम का, रात ही से स्टार्ट हो जाता था। तो ये रात में सुनना, जैसे ही ट्रांजिस्टर मिला bhulebisregeet नाम का प्रोग्राम लगा दिए। जब सुबह हुई तो अजीज़ अहमद की बीवी और इनका बेटा दोनों अजीज़ अहमद को ढूंढ रहे थे कि आखिर कहाँ गए, कहाँ गए। आस पड़ोस में ढूंढ लिया गया, घर में पूरा घर छान मारा गया, कहीं नहीं मिले अजीज़ अहमद। तो रात की बात याद आई बीवी को, इनकी बीवी को याद आई कि रात को ट्रांजिस्टर ढूंढ रहे थे और मैंने बताया था कि स्टोर रूम में, तो शायद स्टोर रूम में होंगे। तो उनकी बीवी और उनका बेटा दोनों गए स्टोर रूम में देखने के लिए कि कहीं स्टोर रूम में तो नहीं है। तो गए स्टोर रूम में, तो जाकर क्या देखते हैं कि स्टोर रूम में तो सैयद अजीज़ अहमद हैं, लेकिन उनका इंतकाल हो गया है। bhulebisregeet नाम का प्रोग्राम सुनते सुनते उस वक्त साढ़े सात बज गया था और साढ़े सात बजने के साथ Bhule bisre geet नाम का प्रोग्राम भी ख़त्म हो गया और उसके साथ साथ सैयद अज़ीज़ अहमद भी ख़त्म हो गए, यानी कि उनका भी इंतकाल हो गया। उनके चेहरे पर फ़ातहाना चमक थी, होठों पर मुस्कुराहट थी और ट्रांजिस्टर मिलने का सुकून, Bhule bisre geet नाम का ये जो प्रोग्राम है सुनने का सुकून था इनके अंदर, और एकदम ऐसा लग रहा है कि बड़ी सुकून से इनकी मौत हुई है। मतलब इनको अपना पुराना साथी, इनका कोई साथ देने वाला नहीं था ना, अपनी बीवी, अपने बेटे, सभी लोग इनसे इनका मजाक उड़ाया करते थे, कोई भी इनका रिस्पेक्ट नहीं करता था, सभी लोग सिवाय इनका अपना सिगरेट और ट्रांजिस्टर के। तो इनको ट्रांजिस्टर मिल गया था, रात भर प्रोग्राम सुने और साढ़े सात जैसे ही बजा सुबह में तो Bhule bisre geet नाम का प्रोग्राम ख़त्म हो गया और उसके साथ साथ सैयद अज़ीज़ अहमद की मौत भी हो गई। चेहरे पर फ़ातहाना चमक थी, मुस्कुराहट थी होठों पर और बड़ी सुकून से इनकी मौत हुई थी। और यहीं पर ये जो है अफसाना ख़त्म हो जाता है। सैयद अज़ीज़ अहमद की मौत के साथ यहाँ पर ये कहानी ख़त्म हो जाती है। तो यहाँ पर अफसाना तो कंप्लीट हो गया, लेकिन अभी चैप्टर पूर्ण रूप से कंप्लीट नहीं हुआ है, इसलिए क्योंकि अभी हम लोग शफ़ी जावेद के बारे में सारा डिटेल्स अभी नहीं पढ़े हैं, नहीं समझे हैं। तो अब चलिए हम लोग Bhule bisre geet नाम के चैप्टर के मुसन्निफ़ जो है लेखक शफ़ी जावेद के बारे में सारा डिटेल्स समझ लेते हैं जो आप लोगों के बुक में दिया गया है। अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं, वैसे तो लेने वाली कोई बात नहीं है, आप लोग लिख भी सकते हैं, यही इतना ही तो लिखना है, लिख भी सकते हैं, लेकिन कोई दिक्कत नहीं। अगर लेना चाहते हैं तो ले लीजिए फटाफट स्क्रीन शॉट। अब आइए हम लोग शफ़ी जावेद के बारे में सारा डिटेल समझ लेते हैं। ये रहा शफ़ी जावेद का इमेज, आप इनका तस्वीर देख सकते हैं। बहुत ही मतलब क्लियर उतना तो आया नहीं है, बट जो भी है जैसा भी आप लोग, ये रहा इमेज देख लीजिए, आप लोगों के बुक में दिया भी गया है। और यहाँ से स्टार्ट हो रहा है इनके बारे में सारा डिटेल्स। शफ़ी जावेद सबसे पहले तो याद रखिएगा इनका असल नाम यानी कि रियल नेम है Syed Mohammad Shafiuddin. Most important question जो कि हर बार पूछा जाता है आप लोग के एग्जाम में। शफ़ी जावेद का असल नाम क्या है? तो वो है सैयद मोहम्मद शफ़ीउद्दीन। ऑप्शन में आप लोगों को जिस भी ऑप्शन में दिखाई दे उसको टिक कर देना है। शफ़ी जावेद मुजफ्फरपुर में 4 जनवरी 1935 ईस्वी को पैदा हुए। उनका घरेलू माहौल बहुत ही ज़्यादा अदबी था और इनका आबाई वतन गया था, यानी कि मातृभूमि जो थी ना वो गया थी। ठीक, पटना यूनिवर्सिटी से उन्होंने समाजियात में एमए किया, समाजशास्त्र में इन्होंने एमए किया। महकमा इत्तलाआत व नशरियात हुकूमत बिहार के डायरेक्टर के ओहदे से ये सबकदोश हुए थे। हुकूमत बिहार यानी कि बिहार सरकार के महकमा मतलब होता है विभाग, इत्तलाआत व नशरियात मतलब कि सूचना और प्रसारण विभाग, ठीक है। बिहार सरकार के सूचना व प्रसारण विभाग के डायरेक्टर के पोस्ट से ये रिटायर हुए थे। मुलाजमत के दौरान गवर्नर बिहार के प्रेस सेक्रेटरी, बेस निकाती प्रोग्राम अमल दरामद कमेटी के डायरेक्टर और Indian Red Cross Society Bihar के एडमिनिस्ट्रेटर जैसे ओहदे पर भी यह कारबंद रहे।
फिल वक्त वो अपने वह पटना में मुकीम रहे, यानी कि बाकी वक्त जो है ना ये पटना में रहे। और उसके बाद से आगे देखिए उन्नीस सौ तिरपन में, उन्नीस सौ तिरपन याद रखिएगा, उन्नीस सौ तिरपन में दरभंगा के माहनामा यानी कि दरभंगा का एक मंथली मैगज़ीन है जिसका नाम है अफ़क, अफ़क के ज़रिए जो है ना इनका पहला अफसाना, पहला कहानी आर्ट और तंबाकू शाये हुआ था। इनका पहला कहानी का नाम क्या है? Most important question, Shafi Javed के पहला अफसाना का नाम है आर्ट और तंबाकू, याद रखना है। और ये जो आर्ट और तंबाकू है पहला अफसाना, ये शाये हुआ था कहाँ से? तो दरभंगा के एक माहनामा यानी कि मंथली मैगज़ीन है जिसका नाम है अफ़क, इसके ज़रिए, ठीक है। इसके अलावा इनकी बहुत सारी आप बोल सकते हैं अफसानवी मजमुए यानी कि कहानी का किताब है, जैसे कि दायरा से बाहर ये उन्नीस सौ उनासी में प्रकाशित हुआ था, खुली जो आँख ये उन्नीस सौ बयासी में, तारीफ़ उस खुदा की ये उन्नीस सौ चौरासी में, वक्त के असीर जो है ना ये हिंदी में है, ये उन्नीस सौ इक्यानवे में प्रकाशित हुआ था, रात शहर और मैं 2004 ईस्वी को प्रकाशित हुआ था। ये सब क्या है उनके अफसाने मजमू यानी कि कहानी का किताब का नाम है, ठीक। इनके अलावा उन्होंने मिनी कहानी यानी कि बहुत शॉर्ट टाइप स्टोरी भी लिखा और कुछ नज़में भी लिखे थे। और गंगा नदी की तहजीबी और सकाफ़ती पहलुओं के अलावा उर्दू फंक्शन के तौर से आज़ाद हिंदुस्तान की सियासी और समाजी अवामिल की तलाश व जुस्तजू के मौजू पर उनकी तहक़ीक़ात भी ज़ेर इशाअत हैं। और उन्हें बिहार उर्दू अकेडमी और ऑल इंडिया मीर अकेडमी लखनऊ की तरफ से एज़ाज़ात भी हासिल हुए थे। ये लंबा चौड़ा आप लोगों को याद रखना है। और ये अपने अफसाने में फ्लैशबैक जैसी रो तकनीक मतलब चीज़ों को रखते थे, मतलब वैसी घटना जो पहले माजी यानी कि पास्ट में गुज़र हो चुकी है, गुज़र चुकी है, उस घटना को अपनी कहानी में लाते थे, यानी कि फ्लैशबैक होता था इनकी कहानी में। ये कुछ इनकी कहानी की तारीफ़ है। और वैसे इन मतलब क्या बताएं, शफ़ी जावेद का भी अफसाना मतलब इनके अफसाने में किरदार निगारी, मुकालमा निगारी, अफसाने में जो भी चीज़ें ज़रूरी होती है वो हर एक चीज़ रहता था और इनका अफसाना बहुत ही ज़्यादा मशहूर होता था। ये लंबा चौड़ा इनके बारे में डिटेल्स है।
तो फाइनली यहाँ पर हो जाता है 12th क्लास के उर्दू का चैप्टर नंबर 9 Bhule bisre geet नाम का ये चैप्टर पूर्ण रूप से कंप्लीट। आई होप आप लोग को हर एक चीज़ समझ में आया होगा। अगर समझ में आया है हर एक एक पॉइंट पूरा चैप्टर कंप्लीट पूरे तरीके से समझ में आए तो कमेंट में लिखकर बताएं कि हाँ चैप्टर बहुत ही अच्छी तरीके से समझ में आया है, और वीडियो को लाइक भी कर दे इसी के साथ, ठीक है। अगर कोई भी कंफ्यूजन हो तो भी आप हमें कमेंट में लिखकर पूछें, हो सकेगा तो मैं अगले वीडियो में उस कंफ्यूजन को क्लियर कर दूँ, ठीक है। तो चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। शेयर नहीं किए वीडियो को तो जितना ज़्यादा हो सके दबा कर शेयर कर दे अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास, ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके। उसके साथ साथ अगर आप लोग चैनल पर नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और उसके साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को दबा लीजिए। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचेगा, ठीक है। तो चलिए फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।